तो ये है एकदम फटीचर माइनक्राफ्ट जिसकी ग्राफिक्स ना बहुत ही ज्यादा खराब है। बट आज हम जाने वाले एकदम Realistic Minecraft के अंदर, जहाँ पे सारी चीजें एकदम रियलिस्टिक होने वाली है एंड बहुत ज्यादा तगड़े तगड़े मॉब्स होने वाले हैं। एंड लास्ट में हम जाने वाले हैं रियलिस्टिक एंडर ड्रैगन को मारने। हाँ, आज हम Realistic Minecraft में स्पीड रन करने वाले हैं। तो उसके लिए सबसे पहले एकदम नया वर्ल्ड बना लेते हैं एंड इसका नाम हम रखने वाले हैं स्पीड रन प्रो। एंड अभी जो आपको ग्राफिक्स देखने के लिए मिलने वाली है, अरे ये तो वही घटिया सी ग्राफिक्स है यार। और ऊपर से यार हमें रेगिस्तान के अंदर स्पॉन करा है। वही यहाँ पे घटिया से ये जानवर, वही यहाँ पे घटिया से कैक्टस मिल रहे हैं। ग्राफिक्स तो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुई, लगता है हमें ही कुछ करना पड़ेगा। थ्री टू वन एंड भाई साहब ग्राफिक्स तो देखो कितनी ज्यादा एपिक हो चुकी है भाई। लिटरली यहाँ की जो रेत है वो चमकने लग गई है। एंड जरा कैक्टस को देखो बिल्कुल स्टाइलिश हो चुके हैं ये। और ये देखो बिल्कुल यहाँ पे सुबह हो रखी है और आसमान बिल्कुल यहाँ पे नीला हो चुका है। और अपना बंदा तो ऐसा लग रहा है जस्ट अभी अभी नहा के बाहर आया है। एंड अभी हमें तगड़ी वाली स्पीड रन करनी है, तो यार फालतू की बातें बाद में कर लेंगे। और ये देखो भाई बंदा अपना कितना ज्यादा मस्त चल रहा है, एकदम ठुमक ठुमक के चल रहा है ये। ओहो भाई मजा ही आ गया यार। तो स्पीड रन करने के लिए सबसे पहले हमें पेड़ चाहिए होंगे। एंड मेरे को नहीं लग रहा यहाँ पे रेगिस्तान में हमें कहीं पेड़ मिलने वाला है। ओके, वहाँ पे एक जंगल है। वैसे स्टिक्स तो हमें यहाँ से भी मिल ही सकती है। और ये देखो कितनी ज्यादा रियलिस्टिक दिख रही है। एंड जरा यार ये वाली साउंड सुनो कितनी ज्यादा एपिक आ रही है। जैसे जैसे अपना सैंड पे चल रहा है बंदा, भाई क्या ही मस्त वाली यहाँ पे साउंड आ रही है। बट यार ये पेड़ तो कुछ ज्यादा रियलिस्टिक लग नहीं रहे। ओहो भाई पानी के अंदर देखो क्या ही सीन बन रखा है यहाँ पे। एंड पेड़ तो यार वही पुराने घटिया से लग रहे हैं मेरे को। इवन यहाँ पे फिजिक्स भी नहीं लग रखी। एंड फटाफट से काम करते हैं, यहाँ पे हम काफी सारे प्लैंक्स बना लेते हैं। एंड अभी यहाँ पे हम अपनी प्यारी सी क्राफ्टिंग टेबल बना लेते हैं। एंड क्राफ्टिंग टेबल को देखो भाई साहब क्या ही मस्त दिख रही है यार ये। एंड ये क्या है भाई, थ्री डी वाली क्राफ्टिंग होगी यहाँ पे। मतलब जैसे जैसे मैं यहाँ पे टूल्स बनाऊंगा कुछ इस तरीके से, ये हमें कुछ यहाँ पे थ्री डी में दिखने वाले। भाई ये तो कुछ ज्यादा ही एपिक है। एंड यहाँ पे ये देखो अपना यहाँ पे वुडन पिकैक्स बन चुका है जो कि थ्री डी में कुछ इस टाइप से दिख रहा है। भाई ये एकदम ही एपिक है यार। एक सेकेंड, ये यहाँ पे बल्कि स्टार और टेडी गेमिंग दोनों का एक साथ कॉल आ रहा है।
ओके भाई क्या हाल है?
बस भाई बढ़िया यार, माइनक्राफ्ट की वीडियो बना रहा था मैं तो।
किस टॉपिक पे?
वही भाई Minecraft realistic ग्राफिक्स।
आओ।
एक एक बात बताओ तुम लोग, माइनक्राफ्ट को हम और ज्यादा रियलिस्टिक कैसे बना सकते हैं?
भाई देखो सबसे बड़ा तो भाई शेडर पैक्स ही है। मैं आपको कुछ शेडर पैक्स बता सकता हूँ। एक काम करो ना आप इसका माइंड मैप ही बना लो।
अरे हाँ, EdrawMind मैप पे हम यहाँ पे माइंड मैप बना लेते हैं।
हम्म ये बेस्ट रहेगा।
हम्म हम्म, हम्म। पे देखो शेडर पैक्स वो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
और रिसोर्स पैक अच्छे से अच्छे अच्छे रिसोर्स पैक.
और फिजिक्स भाई फिजिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है।
Physics is the main.
अरे हाँ फिजिक्स, ये पेड़ वाला मेरे को
<laughs>
फिजिक्स ही मेन है।
खरीदना पड़ जाएगा भाई, खर्चा उसमें।
अरे अरे।
भाई।
<laughs> एंड इस सॉफ्टवेयर का नेम है वंडरशेयर EdrawMind. ये मुझे अपनी वीडियोस को माइंड मैप करने में और आगे प्लानिंग करने में काफी ज्यादा मदद करता है। एंड यहाँ पे गाइस 5000 प्लस टेम्पलेट्स है जिनको आप इजीली यूज कर सकते हो। Edraw online real time editing को भी सपोर्ट करता है। यहाँ पर 100 लोग एक साथ एडिट कर सकते हैं। मतलब अगर आपको भी ये वाला माइंड मैप एडिट करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक तो मिल ही जाएगी। एंड अभी तो यहाँ पे 25% ऑफ भी चल रहा है। तो गाइस वेट किस चीज का कर रहे हो, अभी के अभी जाके डाउनलोड करो। एंड ये चीज तो मैं आपको दिखाना ही भूल गया यार, जो भी हमें आइटम चाहिए होता है यार ये सीधा पीछे टांग लेता कुछ इस टाइप से। एंड जरा पानी को देखो, उसके अंदर घास देखो भाई, कुछ ज्यादा रियलिस्टिक हो चुका है। एंड नेक्स्ट काम अभी जो हमें करना है वो हमें प्यारी से केव ढूंढनी पड़ेगी। एंड इन खरगोश को भी हमें प्यार से मारना पड़ेगा। एंड ये देखो गाइस यहाँ पे एक विलेज भी हमें दिख चुका है। एंड यहाँ पे एक डेजर्ट पिरामिड भी है जो कि दिखने में कुछ ज्यादा ही अलग लग रहा है यार। एंड लक तो देखो यहाँ पे इवन एक रियून पोर्टल भी है जिसके अंदर भाई दो दो गोल्ड है। एंड चेस्ट के अंदर देखते हैं यहाँ पे क्या मिलने वाला हमें। ओके यहाँ पे कुछ तो लेगिंग्स है और दो दो ऑब्सीडियन भी है भाई, ये काफी ज्यादा एपिक चीज हो गई। एंड ये देखो गाइस अगर हम गोल्डन लेगिंग्स पहनते हैं तो कितनी ज्यादा एपिक दिख रही है ये। एंड अभी हम चलते हैं इस रियलिस्टिक पिरामिड के अंदर। ओ भाई आवाज सुनो यार, कितनी ज्यादा एपिक है। यहाँ पे यार अंधेरा काफी ज्यादा। अरे भाई साहब ऐसा लग रहा है लिटरली यहाँ पे पूरी आग लग चुकी है। एंड यहाँ से हम आराम से नीचे चलते हैं, कोई क्रीपर वगैरह तो नहीं घूम रहा है यहाँ पे। आवाज कितनी ज्यादा ही एपिक आ रही है यार। और एक काम करते हैं, यहाँ पे हमारे पास टॉर्च नहीं है तो यहाँ पे हम ये जला देते हैं। और ये देखो गाइस हम नीचे आ चुके हैं और रियलिस्टिक लग रहा है भाई बिल्कुल ये सारा सीन। एंड इसके अंदर देखो, अरे भाई गोल्ड मिला यहाँ पे हमें, दो दो एमरल्ड्स, आयरन इंगेट्स और एक गोल्डन एप्पल भी मिल गया, बहुत ही बढ़िया। एंड अभी जाके हम ये वाला गोल्ड भी उठा लेते हैं, बट मेरे पास यार कोई तगड़ी सी पिकैक्स नहीं है। सबसे पहले काम करते हैं इस विलेज को हम जाके लूट लेते हैं, देन हम माइनिंग के लिए भी चलेंगे। एंड ये विलेज भी एकदम रियलिस्टिक लग रहा है, इसकी दीवारें देखो कितनी ज्यादा ओपी है। सबसे पहले आते के साथ मैं यहाँ पे ही बेल्स चुराने वाला हूँ, देन हम यहाँ पे घरों के अंदर घुसेंगे। अरे भाई ये क्या है, और इसकी दाढ़ी वाड़ी देखो भाई कितना ज्यादा रियलिस्टिक विलेजर लग रहा है ये। एंड इसकी चेस्ट में देखिए जरा, ओके आयरन मिली हमें काफी सारी। एंड ये देखो जरा यहाँ पे भाई रियलिस्टिक वाला आयरन गोलम घूम रहा है और इसके अंदर पता नहीं यार ये रेड स्टोन जैसा कुछ तो लगा हुआ है और इससे तो बिल्कुल भी मैं पंगा नहीं लेने वाला हूँ। गाइस मैंने यहाँ पे अच्छी खासी लूट कर ली और जरा यहाँ के फार्मर्स को देखो, इनकी व्हाइट दाढ़ी आ रखी है भाई। एंड अभी चलते हैं भाई सीधा एक केव के अंदर और हमें काफी सारी आयरन की माइनिंग करनी है। एंड गाइस मैं आपको दिखाता हूँ भाई Realistic Minecraft की आयरन कैसी दिखती है। ये देखो जरा, कुछ समझ भी नहीं आ रहा मेरे को यहाँ पे। एंड गाइस मैं यहाँ पे कोई तो केव के अंदर आया और यहाँ की भाई आवाज सुनो कितनी ज्यादा खतरनाक आ रही है। अरे भाई ये कहाँ से आ गया, निकल यहाँ से। ये हड्डी है भाई, क्या कितना ज्यादा डरावना लग रहा है यार, निकल यहाँ से भाई। ये जगह कितनी ज्यादा डरावनी, लेकिन यहाँ पे काफी सारी आयरन मिल रही है हमें। एंड गाइस मैंने यहाँ पे पूरा आयरन का आर्मर भी बना दिया जो कि दिखने में कुछ ज्यादा रियल लग रहा है। एंड ये क्या है यार, यहाँ पे क्रीपर घूम रहा है, इसको मारना पड़ेगा। यहाँ पे कुछ ज्यादा रियलिस्टिक वाला क्रीपर था ये। अब अपना बोरिया बिस्तर उठाते हैं और यहाँ से ऊपर चलते हैं। एंड फाइनली गाइस हम यहाँ पे ऊपर तो आ चुके हैं। एंड वेट अ सेकंड, ये क्या है यहाँ पे? अरे ये तो एक हॉर्स है, कुछ ज्यादा ही मस्त दिख रहा है। एंड यहाँ पे एक नहीं बल्कि यहाँ पे तीन तीन हॉर्सेस खड़े हुए हैं। जो रियल माइनक्राफ्ट का हॉर्स है वो तो बिल्कुल गधे की तरह दिखता है, लेकिन ये वाला देखो भाई कितना ज्यादा ही एपिक है। एंड इसको हम यहाँ पे राइड भी कर सकते हैं, मेरे पास सैडल भी पड़ा हुआ है। तो सबसे पहले इसको हम टेम करने का ट्राई करते हैं। भाई ये घोड़े को ज्यादा ही नखरा कर रहा है। ओ फाइनली हो गया यहाँ पे टेम। ये घोड़ा भाई कितना ज्यादा स्टाइल में चल रहा है और मेरे को ऐसा लग रहा सच में मैं तो भाई महाराजा बन चुका हूँ। कितना ज्यादा ऊपर बैठा हुआ अपना बंदा। महाराजा जय सिंह पधार रहे हैं। मुर्गी उर्गी भाई साइड हट जाओ। और ये घोड़ा क्या भाई इतना धीरे चलता है क्या, भागता भागता नहीं है? ओके ये भागता तो है यार। ओ भाई कुछ ज्यादा स्पीड में भागता है ये।
एंड अभी तो ये जस्ट सुपर कार ही बन चुका है और जंप भी देखो कितनी ज्यादा खतरनाक सी मारता है ये। मैं तो यार भूल ही गया यहाँ पे मैं स्पीड रन कर रहा था यार। तो एक काम करते हैं, हमें वापस उसी वाले पोर्टल की तरफ चलना पड़ेगा। एंड मेरे हिसाब से उसी डायरेक्शन में। और यहाँ पे क्या बर्फ बर्फ गिरी थी क्या? हम सीधा उसी वाले नेदर पोर्टल के अंदर चलने वाले। वहां पे सिर्फ हमें दो ही ऑब्सिडियन लगाना पड़ेगा। एंड मेरे हिसाब से हमें इसी डायरेक्शन में जाना है। एंड वो रही वहां पे सामने डेजर्ट वाली बायोम। भाई घोड़े को पेड़ के ऊपर कौन चलाता है? एंड अभी मैं इससे स्विमिंग भी कराने की सोच रहा हूँ। एंड ये देखो हम उस वाले डेजर्ट में आ चुके हैं और यहाँ पे वो वाला विलेज भी है प्यारा सा। भाई लिटरली ये कोई घोड़ा या फिर सुपर कार कुछ ज्यादा तेज भाग रहा है यार ये। एंड वो रहा वहां पे हमारा सामने प्यारा सा नेदर पोर्टल। एंड इस वाले हॉर्स को मैं यहीं पे खड़ा कर देता हूँ। और भाई लिटरली ये वाला हॉर्स कुछ ज्यादा एपिक है। इसकी डिजाइन देखो भाई कितनी ज्यादा एपिक सी लग रही है। एंड अभी हमें सिर्फ यहाँ पे दो ऑब्सिडियन लगाना पड़ेगा जो कि हमारे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है। एंड फ्लिंट एंड स्टील भी हमारे पास पड़ी हुई है। एंड ये देखो हमारा नेदर पोर्टल यहाँ पे बन चुका है। एंड भाई ये भी देखो कितना ज्यादा ही एपिक लग रहा है, एकदम रियलिस्टिक है। एंड ये क्या है भाई, अभी आपने देखा? अरे भाई यहाँ पे ये ओके भाई इससे पंगा बिल्कुल भी नहीं लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे हम खाना वाना खा लेते हैं एंड अपना आर्मर भी यहाँ पे पहन लेते हैं। एंड अब हम सीधा चलते हैं अपने नेदर के अंदर। भाई साहब नेदर देखो कितना ज्यादा ही खतरनाक लग रहा है, पूरा यहाँ पे रेड रेड हो चुका है हर तरफ। भाई यहाँ पे लावा ही लावा फैल रखी है, लिटरली ऐसा लग रहा है भाई जमीन पे हर जगह खून पड़ा हुआ है। और ये पता नहीं यार कांटे वाटे निकल रखे हैं, हड्डियां निकल रखी है भाई यहाँ तो। एंड जरा लावा को देखो कितनी ज्यादा ही रियलिस्टिक लग रही है ये। गाइज हम एक काम करते हैं, आराम आराम से यहाँ से आगे चल लेते हैं क्योंकि यहाँ पे हर जगह आग लगी हुई है। एंड यहाँ पे भाई मेरे को डैमेज भी पड़ चुका है यार। एंड ये देखो गाइस यहाँ पे सोल सैंड देखो कितनी ज्यादा खतरनाक लग रही है। एंड हाँ यहाँ पे हमें एक फोर्ट्रेस भी मिल चुका है और वो देखो घास वहां पे उड़ रही है। तो एक काम करते हैं फटाफट से यहाँ से फोर्ट्रेस के अंदर चल लेते हैं, इससे पहले कि घास हमें नोटिस कर ले यहाँ पे। अरे भाई साहब ये क्या है यार, वो भाई कैसे तलवार लेके आ रहा है भाई, पीछे ही पड़ चुका है मेरे। खे मैं बच चुका हूँ इससे। और क्या ही, अरे भाई एक और आ गया, यहाँ पे निकलना पड़ेगा। भाई पता नहीं यार ये कौन से प्राणी कुछ ज्यादा तगड़ा सा डैमेज दे रही है। मैं फटाफट से अपनी हेल्थ यहाँ पे फुल कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे शील्ड भी नहीं बना रखी है। एंड ये बड़ा वाला क्या है, इसको भी पेलता है यार, बहुत सारे आ चुके हैं यार ये। इस बड़े वाले घास ने लिटरली मेरे को तीन ब्लेज रोड दी है। एक काम करते हैं यहाँ पे अपना गोल्डन एप्पल खा लेते हैं हम। एंड अभी मैं जाके इनको तगड़ा वाला पेलने वाला हूँ। निकल यहाँ से। मैंने सिर्फ यहाँ पे छह सात ब्लेज को मारा और देखो मेरे को कितनी सारी यहाँ पे ब्लेज मिल चुकी है। इसका फटाफट मैंने यहाँ पे पाउडर बना लिया है। एंड इसके बाद मैंने काफी सारी यहाँ पे चेस्ट में लूट करी। एंड then मैंने काफी सारे गोल्ड माइनिंग करी। उसके बाद मैंने पिगलिन से ट्रेडिंग स्टार्ट कर दी। देन थोड़ी सी और मैंने गोल्ड माइनिंग करी। एंड बहुत सारे मैंने एंडरमैन को भी मारा। बहुत बोरिंग टास्क था यार। एंड गाइस एक घंटे की मेहनत के बाद फाइनली मेरे पास काफी सारे एंडर पर्ल आ चुके हैं। एंड फटाफट से इनको हम एंडर आईज में कन्वर्ट कर लेते हैं। एंड अपना नेदर पोर्टल तो पास में ही था। एंड ये देखो जरा हम किसी केव के अंदर यहाँ पे पहुंच चुके हैं। ऊपर ये आवाजें कैसी आ रही है, एक मिनट रुको जरा। अरे भाई साहब ये क्या है गाइस, लिटरली यहाँ पे तगड़ा वाला तूफान आ रखा है। मेरे हिसाब से हमें वापस चल लेना चाहिए, इससे बढ़िया तो अपना यार नेदर ही था। एंड अपनी यहाँ पे एंडर आई में फेंक भी दूंगा तो मेरे को दिखेगी भी नहीं है वो कहाँ जा रही है। थोड़ा सा हम यहाँ पे ऊपर चलते हैं एंड अपनी एंडर आई को हम यहाँ पे फेंक देते हैं।
और कुछ इस डायरेक्शन में जाना हमें। ये देखो जरा धीरे धीरे अपना पूरा ओवरवर्ल्ड बर्फ से ढक चुका है। देखो बर्फ में से धुआं भी निकल रहा है। फाइनली गाइस मेरे हिसाब से हम यहाँ पे एंड पोर्टल की तरफ पहुंच चुके हैं। एंड जरा अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड को देखो कितना ज्यादा पुराना टाइप लग रहा है यार ये। ये स्केलेटन भाई कहां से आ जाते हैं बार बार, निकल यहाँ से भाई, कुछ ज्यादा ही डैमेज दे रहे हैं यार ये। एंड फाइनली गाइस हम रेडी है रियलिस्टिक एंडर ड्रैगन को मारने के लिए। एंड ये देखो जरा अपना एंड डायमेंशन भी कितना ज्यादा खतरनाक लग रहा है, हर जगह भाई धुआं ही धुआं उठ रखा है। और ड्रैगन को देखो भाई बिल्कुल चमक रहा है यार ये वाला ड्रैगन तो। एंड सबसे पहले गाइस हम ये फोड़ने वाले हैं और भाई ऐसा निशाना लगाना तो बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं हो जाएगा, एक भी निशाना नहीं लग रहा। और ये भाई ये डैमेज कितना देगा भाई, कुछ ज्यादा ही तगड़ा ड्रैगन है ये। सबसे पहले ये वाला फोड़ते हैं और भाई साहब क्या ही तगड़ा डैमेज पड़ रहा है। एंड एक काम करते हैं यहीं से हम और ऊपर चढ़ जाते हैं और यहीं से हम सारे फोड़ सकते हैं मेरे हिसाब से। ओके भाई साहब धमाका हुआ है वहां पे, सारे मैंने एंड क्रिस्टल फोड़ दिया। एंड अब बारी है इस ड्रैगन को पेलने की, इस पे निशाना लगाना तो काफी ज्यादा ही मुश्किल है। एंड अब मैं जाके इसको तगड़ा वाला पेलने वाला हूँ। ये देखो गाइस इसे कहते हैं डैमेज देना। और ड्रैगन देखो भाई कितना ज्यादा ही एपिक लग रहा है। और ये देखो गाइस क्या ही डैमेज पड़ रहा है तगड़े वाला। वापस अरे भाई जस्ट ड्रैगन नीचे आया था और उसको मैं पेलने वाला था। तो गाइस यार हम यहाँ पे ड्रैगन को तो नहीं मार पाए, लेकिन अगर आपको वीडियो बढ़िया लगी तो यार लाइक कर देना। चैनल पे गाइस अगर आप नए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना, दस मिलियन भी तो करना है। Bye bye.